नगर पालिका निगम bhilai के तोड़फोड़ दस्ता ने जिलाधीश पुष्पेंद्र मीणा के निर्देश पर निगम क्षेत्र में संचालित शासकीय शराब दुकान के आसपास अवैध रूप से चल रहे चखना सेंटरों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई कर बाँस बल्ली सहित भारी मात्रा में डिस्पोजल एक्सपायरी डेट की खाद्य सामग्री, टिन टप्पर एवं दो डंपर जब्त किए हैं।
durg जिला पुलिस प्रशासन के बाद अब नगर पालिक निगम bhilai का तोड़फोड़ दस्ता भी शहर भर में अवैध रूप से चल रहे चखना सेंटरों पर ताबड़तोड़ कार्रवाई कर रहा है, क्योंकि इन चखना सेंटरों की वजह से जहाँ एक और यातायात व्यवस्था बिगड़ती जा रही थी तो वहीं इन रास्तों से महिलाओं और बच्चों का आना जाना भी दूभर हो गया था, क्योंकि शराब का सेवन करने के बाद इस राह से गुजरने वाली महिलाओं और बच्चों पर भपकियाँ कसते थे। मद्देनजर रखते हुए निगम bhilai की टीम ने ऐसी सख्त कार्रवाई को अंजाम दिया। नेहरू नगर चौक से आगे बटालियन के सामने देसी दारू भट्टी से कार्रवाई शुरू कर आयुक्त रोहित व्यास के साथ निगम का तोड़फोड़ दस्ता शहर के पाँच स्थानों पर शराब दुकानों के सामने तथा आसपास अवैध रूप से चल रहे चखना सेंटर पर ताबड़तोड़ कार्रवाई की। कार्रवाई के दौरान बाँस बल्ली से बने हुए सेंटरों को जेसीबी की मदद से ध्वस्त किया गया तो वहीं सभी सामानों को भी जब्त किया गया। इस कार्रवाई के दौरान कई बार चखना सेंटरों के संचालकों से वाद विवाद की स्थिति भी निर्मित होती नजर आई। बावजूद इसके सभी अवैध रूप से संचालित हो रहे चखना सेंटरों को निगम के तोड़फोड़ दस्ते ने ध्वस्त कर दिया और सामानों की जब्ती भी बना दी।
जिलाधीश महोदय ने बैठक करके आयुक्त महोदय श्री रोहित व्यास सर को निर्देश दिए थे कि bhilai नगर निगम क्षेत्र में जिसके शासकीय शराब दुकान चाहे देसी हो चाहे विदेशी हो, इसके आसपास या सामने जो भी चखना सेंटर संचालित हैं जो अवैध रूप से हैं, उनकी पहचान करके उन सब सभी चखना सेंटरों को बंद करवाना है और उससे बुलडोजर से ध्वस्त करना है। वो कार्रवाई कल से प्रारंभ हुई है, आज भी चल रही है। आज जवाहर नगर में और कुरुद क्षेत्र में अभी कार्रवाई चल रही है और जिसमें पुलिस बल का भी सहयोग रहा। आयुक्त महोदय स्वयं खड़े होकर ये कार्रवाई करवाए हैं। अब कलेक्टर साहब का निर्देश है, ये पर्याप्त है। दरअसल क्या है, चखना सेंटर ज़्यादातर मुख्य सड़क किनारे है और वहाँ पे जो आदतन शराबी हैं वे आते हैं और उनके लिए कोई टाइम फिक्स रहता नहीं है। दिन में भी आके शराब अपना सेवन एवन करके वहाँ पे जो खड़े गुंडे मवाली टाइप के लोग होते हैं वो आने वाली महिलाओं को फब्तियाँ कसते हैं, जिस पे नियंत्रण आवश्यक था। उसी उद्देश्य को लेकर कलेक्टर साहब के निर्देश पर माननीय आयुक्त महोदय ने कार्रवाई किया।
कार्रवाई के दौरान टीम के साथ अपर आयुक्त अशोक द्विवेदी, जोन आयुक्त खिरोद्र भोई, भवन अधिकारी हिमांशु देशमुख, सहायक अभियंता नितेश मेश्राम, सहायक राजस्व अधिकारी बालकृष्ण नायडू सहित अन्य अधिकारी कर्मचारी मौजूद रहे। ग्रैंड ACN news के लिए bhilai से संतोष शर्मा की report.